नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने Quarter4 Result की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर कल KM Sugar Mills Limited और Quarter4 का रिजल्ट कल ही आया था। रिजल्ट कैसा है और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम बात करें KM Sugar Mills Limited और शुगर शेयरों के अंदर तेजी गिरावट आपने देखी है। शुगर शेयरों के अंदर कल के दिन गिरावट जो तेजी और देखने को मिली, गिरावट की वजह परसों थी, वो थी शुगर शेयरों का जो शुगर की प्राइस था उसका डिक्रीज होना। बट जैसे कि बलरामपुर चीनी का हमने एनालाइज किया था, उसके बाद मैंने था उसमें तेजी होगी, तो आपने देखा होगा रिबाउंड कितनी तेजी से करा शेयर ने, क्योंकि उसके अर्निंग जो थी बट मार्केट के चलते और जो न्यूज़ चल रही थी कि शुगरों के शेयरों, शुगर प्राइस के अंदर कमी होगी, उसके चलते शेयर, शुगर शेयरों के अंदर गिरावट देखने को मिली। बट जैसे ही रिबाउंड करा मार्केट ने, फिर से शुगर शेयरों ने तेजी पकड़ ली थी। तो आज हम बात करें KM Sugar Mills Limited के बारे में। तो कंपनी के नाम से समझ आया कंपनी किस सेगमेंट के अंदर है। थोड़ा सा और थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो कंपनी शुगर, शुगर के साथ साथ जूट बैग्स भी बनाती है और company spirit ethanol extra natural alcohol भी बनाती है, ठीक है ना। और साथ ही साथ कंपनी को जनरेशन पावर प्लांट के अंदर भी है। कंपनी का 25 मेगावाट का मोती नगर उत्तर प्रदेश यूपी के लिए ये लोग पावर जनरेशन का काम करते हैं। तो कंपनी तीन चार सेगमेंट के अंदर है, पावर के अंदर भी है, एथेनॉल, स्प्रिट और अल्कोहल के अंदर भी है, साथ साथ शुगर के साथ साथ जूट बैग्स के अंदर भी कंपनी काम करती है। तो कंपनी का वर्किंग तो मैंने आपको समझा दिया। अब बात करते हैं इसका Quarter4 का रिजल्ट कैसा रहा और आगे trading कैसा रहने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम बात करें KM Sugar Mills Limited, तो, तो कंपनी का रिजल्ट आया था वो 27 मई 2022 यानी कल के दिन आया था। तो कंपनी तरफ से कोई अनाउंसमेंट तो देखने को यहाँ नहीं मिल रही स्पेशली। तो हम चलते हैं, समझते हैं, कोई डिविडेंड डील नहीं है, तो ऐसा कुछ अपडेशन यहाँ देखने को नहीं मिल रहा है। तो अब देखते हैं इसके Quarter4 का रिजल्ट कैसा है, अर्निंग कैसे है, उसके बारे में बात करते हैं। तो हम चलते हैं स्कैनर के साइड में, फिर आगे trading सेशन कैसा रहा उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। देखिए KM Sugar Mills Limited NSE BSE दोनों पर रजिस्टर्ड कंपनी। तो मार्केट कैप आज की डेट में दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए का, stock पे चला इसका 7.09 का, stock आर ओ सी इसका चला 15.2% का, बुक वैल्यू इसके सत्ताईस रुपये चार पैसे के, रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका 17.8% का है, डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया 0.63% का, फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। अब देखिए stock ट्रेड करा 1.16 टाइम्स ऑफ बुक वैल्यू। अब इसके अर्निंग्स देखते हैं मार्च 2022 इस क्वार्टर में अर्निंग हुई है 105 करोड़ रुपए की, ऑपरेशन प्रॉफिट आया 10 करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकल के आया सिक्स पॉइंट एटी फोर करोड़ रुपए का। अर्निंग पर शेयर निकल के आया जीरो पॉइंट चौहत्तर का।
का आप
तो ये देख रहे हैं आप जीरो पॉइंट चौहत्तर का इसका अर्निंग पर शेयर निकल के आया इस क्वार्टर में। लास्ट क्वार्टर से कंपेयर दिसंबर, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी सत्तर करोड़, वो बढ़ के हुई एक सौ पाँच करोड़।
करोड़
ऑपरेशन प्रॉफिट चौदह करोड़ से घट के दस करोड़ हुआ है।
हुआ है।
और नेट प्रॉफिट सात सेवन पॉइंट फोर्टी टू से घट के छः पॉइंट चौरासी करोड़ हुआ है।
सात से घट के
अर्निंग पर शेयर भी जीरो पॉइंट इक्यासी से घट के जीरो पॉइंट चौहत्तर हुआ है।
हुआ है।
अब लास्ट ईयर से कंपेयर किया था मार्च 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी तिरसठ करोड़, वो बढ़ के हुई एक सौ पाँच करोड़।
करोड़
ऑपरेशन प्रॉफिट तेरह करोड़ से घट के दस करोड़ हुआ है।
हुआ है।
नेट प्रॉफिट छः पॉइंट तेरह से बढ़ के छः पॉइंट चौरासी हुआ है।
हुआ है।
और अर्निंग पर शेयर भी हमारा जीरो पॉइंट सड़सठ से बढ़ के जीरो पॉइंट चौहत्तर हुआ। तो आप देखेंगे ईयर वाइज थोड़ा सा अप ट्रेंडिंग देखने को मिला हमारे को।
को
आप देख सकते हैं अर्निंग पर शेयर के अंदर भी थोड़ा सा अप ट्रेंडिंग देखने को मिला, साथ ही नेट प्रॉफिट भी थोड़ा सा माइनस अप ट्रेंड है। बाकी सेल में जो इजाफा देखने को मिला हमारे quarter quarter by area wise वो देखने दिखाने लायक समझ आ रहा है कि तिरसठ करोड़ थी लास्ट ईयर तो बढ़ के एक सौ पाँच हुई, सत्तर करोड़ से बढ़ के सीधा एक सौ पाँच हुई। तो सेल में जो जंप देखने को मिला हमारे को year year wise quarter quarter wise, तो इसका इफेक्ट देखने को मिला किस वजह से, क्योंकि जो इंटरनेशनल शुगर की डिमांड थी, जो शुगर के प्राइस हाइक उसके चलते कंपनी ने अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करा है। तो ये इंपैक्ट देखने को मिला सेल के अंदर इस वजह से। अब देखिए share holding pattern, last quarter promoter holding चौंसठ पॉइंट छप्पन थी, वो सेम ही है। साथ ही पब्लिक की होल्डिंग पैंतीस पॉइंट चौवालीस सेम ही है, तो कोई फेर बदल नहीं देखने को मिला है। तो रिजल्ट आने से पहले कैसा रहा trading सेशन वो देखते हैं। देखिए रिजल्ट आने से पहले ये एक पॉइंट बानवे परसेंट तेजी लगा के बंद हुआ कल के दिन। ओपन होता बत्तीस रुपये पे, हाई मारा इसने बत्तीस रुपये नब्बे पैसे का, लो मारा इसने इकतीस रुपये साठ पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका चौवालीस रुपये पचानवे पैसे का, फिफ्टी टू इसका सत्रह रुपये सत्तर पैसे का। पाँच दिन के अंदर साढ़े सात सात परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर साढ़े पंद्रह परसेंट की गिरावट दिखा चुका है शेयर। सिक्स मंथ के अंदर पैंतीस परसेंट की तेजी, ईयर टू डेट के अंदर साढ़े पंद्रह परसेंट की तेजी दिखा चुका है अभी तक शेयर। अब देखिए इसके अंदर करना क्या है, देखिए शेयर के अंदर थोड़ी बहुत गिरावट मुनाफा वसूली देखने को मिलेगी, बट ज़्यादा नहीं, क्योंकि रिजल्ट के अंदर सेल का जो इम्पैक्ट है वो अच्छा खासा मुनाफा कम है, बट रिजल्ट सेल बढ़ी है, इसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा आपको। तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, नहीं तो इसके अंदर स्टॉप उनतीस रुपये का स्टॉप लॉस से बाय करिए। और देखिए मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, ये स्लो मूविंग के साथ ट्रेड करता है, ऐसा नहीं कि आज आप इन्वेस्ट करेंगे तो कल के दिन ये तेज़ी से भाग जाएगा। ये स्लो मूविंग के साथ चलता है, एक दो रुपये का वो रहता है, इसमें वॉलिडिटी का ट्रेड रहता है। अगर आपको इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, लॉन्ग टर्म के लिए आप इसे होल्ड होल्ड करिए। बाकी शॉर्ट टर्म के लिए आपको इन्वेस्ट करने के लिए शेयर नहीं है, इसमें लॉन्ग टर्म रखेंगे तो आने वाले टाइम पे अच्छे रिटर्न भी देगा शेयर, क्योंकि जिस तरह से SugarShare और एथेनॉल की डिमांड को लेके जिस तरह से न्यूज़ निकल के आ रही है उसके चलते हुए शेयरों के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा और KM Sugar भी आगे चल के एक अच्छे अच्छे लेवल पर ट्रेड करेगा शेयर। तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, अगर फ्रेश एंट्री करनी है इसके अंदर तो आपको उनतीस रुपये के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं। जल्दी ये आपको यहाँ से पैंतीस रुपये के ऊपर ट्रेड करता नजर आएगा। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.